यमडी मुजिक फिल्म्स चैनल के वीडियो देखे खातिर, सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन के दबाएं सब्सक्राइब बटन के बटन के डिल्मा और घंटी मेझ टन का 2 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर आँ अच्छे बादोजी, हम गायक, कमलेशी आदो सिंद पेट भुलुपुडा, जखनिया गाजीपूर के धर्ती से यमडी म्यूजिक बढ़ानपूर गाजीपूर के सवजन्य से बड़े भाई अजीत यादो के देख रेख में यह हमार विराहा के कैशेट आप लोग के बीच में जारहलवा आसाना पूर्ण विश्वास है कि यह कैशेट यह गीद अवस्य पसंद करेंगे और हमें प्यार दुलार देंगे बड़े भाई डांटर नंदलाल यादो धनरावती हस्पीटल बड़े भाई राजंदर यादो अबर पूर आजमगण के धर्ती से हमारी परमसहयोगी नागेंदर भाई पीके बिल्डिंग कंट्रेक्शन के डाइरेक्टर बड़े भाई प्रमोच्चवान जी के शहयोग से यह बिराहा बनारस उभर प्रीज हादसा पेस कर रहे हैं तो कभी जी बिराहा के अंदर बड़ी उची बात लिखे कैसे बाबू मानविय चूक से आईस घट ना घटी कासी कि धरती लहू में नहाई कोहराम मचा था खवप नाग मंजरे पाहन को भी देख आती रुलाई सासन प्रसासन बना मूक दर्शक असहाय जनता कलेजा दबाई क्या कहूं क्या सुनू क्या लिखूं साथियो कभी बाब बुरा मुकमले से आसु बहाई बार दुनिया को बनाने वाले मालिक देखिये हकासी की नगरी बना रस फिर भगवान भोले नात का आख बंद हुआ साथि बहुत बड़ा बहुत दर्दना का हादसा हो गया कभी को लिखना पड़ा एप्ठोगीत का संकेत है गजल कलाएं बाब अरे मेरे मेहबूब मेरे मेहबूब मेरे साथ बड़ा चाल किया मेरे मेहबूब मेरे साथ बड़ा चाल किया मेरे मेहबूब मेरे साथ बड़ा चाल किया चाल किया कभी को लिखना पड़ा बड़ी अच्छी लाइन विरहा के अंदर संकेत है कैसे बाब मेरे मालिक मेरे मालिक बड़ा यह क्रूर भरा चाम किया मेरे मालिक बड़ा यह क्रूर भरा चाम किया मेरे मालिक बड़ा यह क्रूर भरा काम किया काम किया काम किया हस्ती जिन्दगी को मद का पर चाम किया ऐ बाबू बारे दुनिया को बनाने वालिक बोला यह भिनाशिकासी के रहने वाले कहा जाता है प्रमाण मिलता है साथी कासी अभिनासी होले के त्रिशूल पे कासी ठिका हुआ है अरे नाथ आपके रहते हुए क्या हो रहा है क्या हो रहा है नाथ तो कभी को संकेत लिखना पड़ा क्या जिस नगरी को त्रिशुल उपर बसाए भोला मंगल या मंगल का दिनिया मरित में जहर भोला सुनिये सुलाता दर्ग नाक यह कहानी है छण भंगुरिया मानाओ की जिन्द गानी है आए बाबु एक कहानी ततकाल जो घटना घटी कौन सा दिन था विरहा के अंदर कभी जी सजाए हुए है प्रिदेश बाबु सिंधिया गेट का इंट सामने प्रमाण सही अलाई ओ भर का हो रहा निर्माणोई पंद्रह मई पाज पीस संध्या पेला था आने जाने वालू का वहा था रेला था ठीक उसी वक्त मोत किया दिया आई उपर से दो भीम गीर पड़ा भाराई चिख पुकार मची चारिवो रहाय हुआ एक परिवार छपरा जिला का तबाह हुआ पंद्रह मई दो हज्जार अठार पंद्रह मई का दीन साथी काले एक्छरों में बनारस के इतिहास में लिखा गया यह सासन प्रसासन यह तेस तेस के राजनीत में यहां के निता परेता लीन है गरीबों के दुख दर्द को कोई जानता नहीं है देखने वाला नहीं है एक परिवार हसी खुशी से जीने वाला परिवार इस दर्दनांक मंजर में शमाप्त हो जाता है शाथी बिहार प्रांग जिला छपरा से हां कहानी मिलती है कभी को लिखना पड़ा विदेशिया कभावा छपरा पिहारा टेसुआ रसुल पूर गउवा हो पसुपती सिंकाहरी भरी फूला वरिया अब बगिया में खिलले राम बहादूरे सिंग सुमनावा हो अकईला पड़ाई जाके पटाना साहरिया अब बैंक करम चारी कर अपवले नो करिया हो असाधी पादे तिलाक वहरू आवे ले दू अरिया काहनी मिली बिहार प्रांग जीला छपरा के अंतरगत ग्राम टेस्वार रसूल पूर्चती बताया जाता है वहाँ की रहने वाले बाबू पसूपती सिंग्ह जिनके बेटवा बैंक में नोकरी पाता है शाति बड़ी परिवार में कुशी बाबुजी खुशाली मनावाथ ओन वन गुशी मनावाथ ये मिठाई बाट थे कि अमार वेटवा नौकरी पागल लिपके चला जाता है राम बहादूर ये तिलकहरू दूअरे खाचे लगलन लाइग रभुजी कुशी है किदणी लोग क लड़की पसंद भहील जोने लड़की के नाम कुंकुं सिंग बतावल गईल कुंकुं बिटिया के देख के बाभु पसुपती सिंग एस सदिया के त्वाय के देल बिटवा के बियाओ के दिन रखा गईल इप्ठे गीत लगल मास्टर्ज बढ़ी कौनों प्रेमी प्रेमी का के दिल के दर्ग का बात वा बाभु पजेश अब बात नहां से होई सुनाये मोरि करे जा कूदी हले बाडा जहवन मोबाईल आके ले जा कूदी हले बाडा जहवन मोबाईल आके ले जा कूदी हले बाडा जहवन मोबाईल आके ले जा अब बात नहां से होई सुनाये मोरि करे जा कूदी हले बाडा जहवन मोबाईल आके ले जा याद करा जहिया तुवार रहलू याद करा जहिया तुवार रहलू आज बाबू जी बेटवाक भी आताय का दहलन राम महादू के भी आहवाताय कैले ये बाबू बरात सजदहज के चले का तैयारी बाड कैसे चलत बाड गेटवाकर रखले जादी सिरवाकर से हराबाधी गेटवाकर रखले जादी सिरवाकर से हराबाधी पर बेटवाकर रखले जादी सिरवाकर से हराबाधी कुम कुम दुलन्या तैयार भैली कुम कुम दुलन्या तैयार भैली सच के बरतिया दुवार यईनी आए बाबू बरार चलल बादु लहा सच के राम बहादुर सिंग देरे देरे लड़की कुमकुम सुंके दरवाजे पराच चलल दुलहीन अच्छत मरले बा मडवा में पिया पहिट गल शादी विवा होने लगा जब मडवा में दुलाहा दुलही पहिटल हो तो वहां की छटा क्या है दुलही मंडप में उनकल जैसे चान हो सबढ़ी कहेला जोडी कजब भगवान हो अशीपुसी से भाईल सगाई तूलही सा सुघाईली देखे सूरत बहुके अपने सास मेगन खुल भैली देख दुरहिल पहो के पने ताद मादन भैले भरवा भरवा गुल जार भैले भरवा भरवा गुल जार भैले तुम तुलहनी आता इनि आर भैली दुलहनी आता इनि आर भैले भैया शादी हो गई दुलहन की मिदाई होती है घर पे आता है दुलहर राम बहादूर अपने दुलहन को ले के बड़ी अन्मोल रात हुआ करती है सुहाग की रात आज सुहाग रूम में दुनुपती और पत्नी का जम्मिलन होता है शाथी भगवाद दुनिया को बनाने वाले माली कानुकंपा पहली ही रात में आज कुमकुम दुलन गर्भवती हो जाती है नौ महिना बीता है बाबू एठे सुन्दर बिटिया का जन्म होता है शमय बीते लगल बाबू राम भादूर सिंग नवगरी पे चला जाता है नवगरी करता है आउराई में ड्यूटी है बनारस में डेल डबलू में रूम लेकर के रहता है आज धीरे धीरे समय बीतने लगा शमय बीतने लगा कुछ दिन के बाद एक बेटवा का भी जन्म होता है उसी कुमखुम के कौंक से जब एक बेटा को जन्म देती है मा और बाब बड़ा प्यार से उस बेटे का नाम बैभौ सिंग रखते हैं अरे शमय बीतने लगा लड़िका बढ़ यार हो गई लन आज बीटियां के बाबुजी रूस में भेज के पढ़ाई करवा थोवन बेटावा राजस्थान कोटा में इंजिनेरिंग की तयारी कर रहा है माई अकेल घरे बाकुमकुम अपने संया से कुमकुम एक्ठे बात कह गीत लग गई अरह हो गई निखल्दिया नेरे में तानी सकर वट फेरे में लागल रतियाक काहूनी का धाई आये साई आज गुमकुम गुलहान अपने पती राम महादूर सिंखे फोन पर बात कर अपने पती आ रही है कि आप घर पे आये और हमहू रूरा साथे चलब बना रव रव विटिया बेटा परदेश से पढ़ाई कर अफवान हमार अकेल जिंदगी ने खमेना लगता सैयां हमहू के अपना साथे ले ले चला कैसे दुलहिन अपने सैयां से फोनवां पे कहत्यों पड़े ना खटाई सैयां नात्ये में हमहू चलब रूरा साथे में पड़े लगता अपना साथे में हमहू चलब रूरा साथे में पड़े लगता सैयां के ना गारी लाए भईया पड़े लगता अपना उतनो गारी लाए भईया बाबु राम बहादूर सिंग अपने आउरत के बात को सुन करके बिवस होते हैं जाते हैं घर पे दुलहीन कुमकुम को लेकर आते हैं डियल डबलू में रहते हैं रूम लेकरके बाबु शाहब रूम लेकरके रहते हैं दुलहन आज आती है धीरे धीरे शमय बीतने लगा बाबु शाहब प्रतिन बैंक में नवकरी करतें इमांदार किशिम के रहने वाले बाबू राम बहादुर सिंग उनकी बेवस्था उनके इमांदारी को देखते हुए सरकार ने परदुननत उनके नवकरी में करती है और असिस्टेंड बैंक मैनेजर के पद पे कारे रत हुए मिर्जा पुर्जिला और आई में आज बाबू साम बहादुर सिंग बैंक में मैनेजर के पद पे हैं बेटवा राजस्थान में इंजिनरिंग कर रहा है एक बिटिया जो रूस में पढ़ाई कर रही है डांकतरी की यह बाबू हुआ क्या रूस में विड्या खरत राहले पढ़ाई यह रूस में बिटिया खरत राहले पढ़ाई यह तैयारी में बीता कर रहले पेटा के समाई यह तैयारे ने देखा तला लेकाचा बमाए छुट्टी मेल्यके तवा घॉरे में तरकन करेला फूबेरे तैयारे ने देखा तला लेकाचा बमाए कनाकी तैयारे तैयारे पासिर नगर्यारे भाहिया आए बाबू धिरे धिरे समय बीतने लगा बिटिया को रूस में पढ़ाई करती है डाक्तरी का आजाद है एहर विटवा राजस्थान कोटा से गर्मी के टाइम में छुट्टी लेकर के घर पे घुमने आया है बनारस में इस दिन सुबह शाम टेंपल सिटीज से मंद्रियों का सहर बनारस आज दर्सन करके घुमने फिरने में समय बीत गया धीरे धीरे 15 मई 2018 का दिन आ गया आज बाबू शाहब राम महादूर सिंग ड्यूठी पर गये हैं धीरे धीरे समय तीन बज गया आज बयभव का मम्मी कुमकुम सिंग बेटवा के जाय का तयारी करत हैं अपने सईया राम महादूर के फोन करत हैं का करती इठे गित लगए तुहें वीके लाइन मा अरे मन कर्या सिलावट प्यलोड हासे अर्य कुचती जवाली रजवू मन कर्या सिलावट प्यलोड हासे पुचती जवाली रजवू तो ना सावति साथे काता ताड़ा जान रगा के मछर जानी राजवू आज गुम गुम अपने पती राम भाधिर सुनको फोन करती है क्या फोन पर कहती है आए हर ए बाबू फोन कर्य कुम कुम साजानावा के फोन कर्य कुम कुम साजानावा के धरवा जल्दियाई रजवू फोन कर्य कुम कुम साजानावा के घरवा जल्दियाई रजवू अब तो ट्रेनिक समया नियराई ललनवा कैसे चाही रजवू आए बाबू ट्यूटी से बाबू साहम निकल गये हैं रास्ते में हैं पद्मी का फोन सुनते हैं फोने छवाब देते हैं कैसे ओनवा पए कौह बाबूसाह समझाई के कराता यारी पहुचाय के बयाई के कराता यारी पहुचाय के बयाई के आईले बाबु साहवे जब तुआ रावाके बुलाही न दाधाई रजवू आईले बाबु साहवे जब तुआ रावाके आईले बाबु साहवे जब तुआ रावाके बुलाही न दाधाई रजवू अबड़ चालाच लिकाइंट इस्त्रतानावा समय निया राई रजवू आए बाबु धिरे धिरे बाबु शाहब पहुंच जाते हैं घर पे दूलण को समझाते हैं तैयारी करके रखो 10-15 मिनिट के अंदर पहुंच जाओंगा घर पे पहुंच जाते हैं बाबु साहब बेटा का तयारी हो गई डिल डबॉनूस से गाडी में बैडते हैं बाबु राम पहादूर शिंग ड्राइब़िंग सीच पे सवार होते हैं बगल में बेटवा बैड़ता है पीछे कुम कुम सुम बैठती है चल दते है धिरे धिरे चलते है धिरे धिरे आगे बढ़ते एक फो गीत लगते कीशे बड़े बड़े आगे अमरे हार्मोनिय मास्टर प्रिजे स्वावू बजावत्फु है तो यह गीत के लाइन बाग सवतिनी आगे जगर में रजव दूबर भैलाना आज तीनों बेटा मतारी पाफ एक ही गाड़ी में सवार होते हैं चल दिये डिये डवनु से गाड़ी जब आगे चलती है कभी पुलिखना पड़ा क्या तेसा नवा चली हो देह लैना बाबु माई तेसा फेला लानवा बाबु माई तेसा नवा चली हो देह लैना बाबु जी ड्राइबिंग करते हुई रास्ते में बेटा को समझा रहे हैं बेटवा बैभाओ इतना इमानदारिश वहां पढ़ाई करना अपने लवज को पुरा करना किसी गलब संगत में न पढ़ना धिरे धिरे बाद को बतियाते बतियाते भिन लगी है पतनी कुम कुम पीछे से वाद देती है सैया को क्या अरे आगे रोड पर जाम लगलबा धिरे जलाई गाड़ी हो अरे रोड पर जाम लगलबा धिरे जलाई गाड़ी है अरे सिंधिया केट पाँचि नंबर पर सिंधिया केट पाँचि नंबर पर भिन लगलबा भारी किसा नवा चली होते है अरे बाई पाबू किसा अखे ललनवा चली होते है आए बाबू धिरे धिरे गर्दी है घाड़ी स्लो चलाईए गाड़ी स्लो चलाईए पत्नी के वाज को सुर रहे हैं बाबू साहब गवडा मत बैभो को मम्मी तन को गवडाई मत गाड़ी बहु स्लो हम चलावत है धिरे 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 सिंधिया गेट केंट सामने पांच नंबर पे गाड़ी आती है तब तब थोले नात कडमर हुए भिया खड़ खड़ा गया हिल गया कासी कभी को लिखना पड़ा पी रहा के अंदर टेरी का भाग अर्य थर्राईल बाँ कासी कैना गरी अर्य बिधना रूठ गया तब बीम गया भाराई आए बाबु जब ही सिंधिया गेट पांच नंबर पे गाड़ी आती है दुलहन बैभाव की मां कुम्पुम गाड़ी में पीछे सीट पे शवा रहे आगे बाबु जी चला रहे हैं बगल में कुम-कुम सिंध बैठा है अजानक प्रकर्क का हाथसा नहीं यह सासन प्रसासन का हाथसा है साथी इस बात को दिल से कहते हुए बहुत दुख और दर्द महसूस होता है उस बीम का उस पीलर में फसाना ही मेरा सासन प्रसासन भूल पेपर प्रत्रका में यह प्रमाण मिलता है कि बीम और कालम का जो सपोर्ट होता है उसको फसाना ही भूल गए करमचारी इतना बड़ा हासा दिल को दहलान देने वाला आज दो बीम एक साथ भारा के गिरी हैं नीचे वह बनारस की धरती है बनारस का धरती मंदिरों का सहर है भील की कमी कौई नहीं हुआ करती है बगल में इस हिंदुश्तान का माना जना सहर बनारस सामने कांटी स्टेशन की गन्ए मटिजंग विल जब भीम गिरती है शाथी तो कभी जने इस कहानी को उठा कि इस दर्द को उठा करके समाज में भेजने का काम किया आज भी में गिरती है बाबु साहब राम बहादूर कुमकुम मतारी को चोट लगी है मुर्चा में है सुरक्षा करमी कुमकुम को निकाल करके ले जाके स्वास्थ केंद्र हस्पीटल में भरती करवाते हैं रात बिद गई सुवह का बेला हुआ है कुमकुम जब होस्ट में वोती है तो डाक्टरों से एक सवाल करती है क्या बाबु डाक्टर साहब को बुला कि बेट पे लेटी है हाथ पकड़ के डाक्टर का हत्वा जोड किठे सवाल पुछती है का है कि डाक्टर साहब हो कि डाक्टर पापु हो कहमा हुआ सयाही राह मार डाक्टर साहब हो डाक्टर साहब हो कहा हुआ सयाही राह मार डाक्टर साहब हो कि डाक्टर है उपमा इस कल जुग में दिया गया है कि आप भगवान हुआ करते हैं हमारी जान तु बचा लिये लेकिन हमार वजबा हमार सन्या को निवाड में हो साहब हमरे सयाह हमरे बेटा से भेज करा दें साहब भेज करा दें तनी आवरत बोलत थिया निकलल रहली घर से हमान तीनो जाने साथे आया नाही लौकत सयाह हमरे अर्य कचवा कहवा पाटर किटा कृटर साहे पुपो किटा कृटर बाबु हो कहवा पाटर सयाला हमारी जाक्टर साहे पुपो जाक्टर साहाब होसला देते हैं समझाते हैं बुझाते हैं कि आपके पती और बेटा सही सलामत भर पे हैं आपको भर पे ले चलते हैं हम लोग वहां चलके अपने पती और अपने बेटा से मुलाकात कर लिजेगा आपके बेटा और पती सही हैं भुलवावा दे करके आज डाक्टरों ने कुमकुम को डियल डबलू लेके आती हैं इधर बिटियार रूस में है बिटियार रूस में पढ़ाई करती है छपरा में बाबु पस्पति सिंग को खबर लगता है कि मेरी तो बगिये उजड़ गई भागत परात बाबु पस्प एहर बिटिया के जब खबर भैल प्रमाण मिलता है 15 मई की घटना साथी 18 मई को बिटियार रूस से बनारस के धरती पे आती है पोश्ट मार्टम करके लास को दरवाजे पे सुलाया गया है सुलाया गया है बहन जब रूस से पहुंच जाती है बनारस के यह डबलू में एक पर बाप किला से पर भाई किलास के चादर को हटाती है यह सवाल करती है क्या एक बार नयन को भूल पहन से बोल रे भाइया एक बार नजन को खोल बहन से बोलरे भाईया बहना ये रो रो कहे बहना ये राला कहे भाईया ये बैभो तो हुके हर साल हम तर आखी भेजत रह लेनी कहां के ले भाईया तो हरती दी आई लिया एक बार अठिया खोल दी भाईया एक बार आखोलना तब तक नजर बाबु के लास का पहुशती है तो पिता जी को क्या कहती है काहे बोलत नहीं खे बाटा पापा हम रासे काहे बोलत नहीं के बाटा पापा हम रासे हमता मिले भादिर आईल पाल सोहरा से हमता मिले भादिला इल दाले सोहरा से हर्दम रखला बता खयाल मम्मी रोरो भैल प्या लादि बिटिया ये रो रो करे बिटिया रो रही है दुख दर्ध अपना सुना रही है कालोनी के लोग बेटी के उठा के समझा बुझा रही है बाबू पसुपती सिंग रो के कला हमार प्रहुतिय विगार देले रेलाल बड़ा सपना सजवले रहलिन कि नतिनी विदेश में पढ़ा थिया डाक्तरी बेटवा हमारे गुराजस्थान में कोटा में इंजिनरिंग प कभी को लिखना पड़ा भगवान के उपर संकेत करते हैं बारे दुनिया बारे दुनिया के बनाने वाले मालिक यह हमारा साथिक का केला सरकार अल्ला के अंदर भावा बड़ी उची लाइन कभी जी लिखें कैसे भी आ अरे मातम में डूब ले आजा अरे कासी कैना गरिया भईया पाहे रूठी कैला आज भोलाक्री पूरा तिम्बल सीटी का हल जाला त्यक्य दुनिया में साहे पूरा दरसर को रया वति पाट पूरा सानता बाभू जी पसुपति सिंग भवान भोले नाद को पोश रहे हैं यह तो मंद्रियों का सहर है कासी अविनासी की धर्थी हैं यहां लोग मोख्ष के लिए आते हैं आपके धर्थी पर आपके गोट में भी नहीं शुरुचित है प्रभूं इधर डियल डबलू राम बहादूर सिंग के घर पे क्या उड़ा है यहावर बाप बेटा वाव के सगल बाजन जवाब है यहाई रसिया इथा के चलल गंगा के दीना पसुपाती सोच बेटा पोता दी है कनहावा भईया लेखिन भी धाता काई द्यालाए पालत दवाण लास सज्जाती है डियल डबलू में बाप और बेटे की बाप राम महादूर सिंग के पिता पसपती सिंग की दिल में यह खुसी लेकिन अब क्या पस्ताना है जब चड़िया चुंग गई है लास को कफन में ठकने के बाद अर्थिक लोग लेकर के गंगा के तीर पहुंचे है गंगा के तीर पहुंचे है बाबू पसुपती सिंग आज बेटवा और नाती को मुख अगनी देने के लिए तयारी करते हैं मगर खड़ी के अंदर भाव कभी को लिखना पड़ा और जो प्रशासन परजब लेकर सवार भाग है परमें आख ऑड़ा आज दाबू पसुपत सिंग का परिवार खतम हो गया गम तुग के बादल में घिर प्रेड ठक चुके हैं वहां की छटा क्या है शाथी कभी को लिखना पड़ा अरे अगला अगल गोरो जीतावा सजावल है अरे अपसुपतिना अधम अम्य आगिया लगावाल है आज बाबू कहावत है उकमा अलंकार में कभी ने सजाया है गंगा के बीच धारा में अगर नाया है उसका ख्वया केवट नहीं रहेगा तो नहीं पार नहीं जायेगी आज दादा का उढ़ाई भीगर गाई तब कभी के लिखे के परल रहा है अज दादा पहूँ अज प्येटी के फुटला बाबादिया का कोला द्यतावां कावर्य के सवारी पर गुदू कि अज़ेटी के सब्सकार करके बावु सहाफ वो हाथ पगड़ के लोग लाते हैं डियल डबलू आते हैं संबेदना प्रकट करने के लिए तमाम तमाम नेता परेता आते हैं लेकिन यह खटना दिल को तहला देने वाली है मैं कुछ राजनीत की बात नहीं करते हुए मैं अपने दिल से और पेपर की माध्यं से लिखे हुए बात को आज समाज में संदेश के रूप में भेज रहा हूँ हूँ आय मेरे देश के पीम और शियम लापरवाही न बरते करमचारी अधिकारी को टाइट करके किसी भी काम को किसी भी रास्ते और प्रीज रोड चकरोड को बनवाए जिमेदारी भरा काम होना चाहिए यह कमलेश यादो अपने बिरहा की माध्यम से इसी बात को कहता है मेरी मुबाइल नमबर है अंठानवे उन्तालीस साथ सो बीस चार सो नव कभी को कहना परा लाश्त लाइन में गुरु बिहारी राम लगंजी दूप गए है गम से सर्व लग्यों की बाबू राम आसू पहे कलम से खर्राइल बाका सीके नगरी तम यह ना गेंदर दोसी ना पकल जाई खर्राइल बाका सीके खर्राइल बाका सीके ना गयरी तम यह ना खर्राइल खर्राइल बाका सीके ना गव को कहना आसू आस्वे है के खर्राइल